Well done sufiyan muqeem, ये जीत का क्रेडिट स्पेशली आप ही को जाता है। पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड की मैनेजमेंट को एक गोल्ड की तलाश थी, इसलिए यंग ब्लड को आजमाया जा रहा था, लेकिन पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड के हाथ लगता है एक डायमंड इस यंग ब्लड की सूरत में। क्या टैलेंट मिला है पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड को। Bye bye tata Mohammad Nawaz and Shadab Khan. ऐसा टैलेंट पाकिस्तान के पास है, लेकिन उसको ग्रूम नहीं किया जा रहा, उसको आजमाया नहीं जा रहा। पिछली जो मैनेजमेंट थी, सवाल ही नहीं पैदा हो सकता था अगर वही मैनेजमेंट होती और ये बच्चा खेल जाता। पाकिस्तान टीम का फ्यूचर अगर इसी तरह यंग ब्लड को चांस दिया जाए, सेफ हैंड में है। लेकिन अगर पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड की मैनेजमेंट इन हाथों को तोड़ देगी ना, फिर वैसे ही रिजल्ट मिलेगा जो हमें पिछले कई सालों से देखने को मिल रहा था। अगर आप यंग ब्लड को चांसेस देते हो, आपके पास एक बेस्ट टैलेंट आपके सामने आता है। देखिए, पाकिस्तान क्रिकेट टीम जब बॉलिंग करवा रही थी, Zimbabwe टीम बैटिंग कर रही थी, जस्ट 37 रन उन्होंने बना लिए थे 4 ओवरों में। आप इमेजिन करें, 4 ओवर थे, 37 रन थे, कोई खिलाड़ी आउट नहीं था, लेकिन बॉल आती है sufiyan muqeem के हाथ में, उसने सिर्फ 3 रन देकर 5 खिलाड़ियों को आउट किया और 57 पर ऑल टीम आउट कर दी। मैं तो सोचकर हैरान हूं कि क्या टैलेंट है पाकिस्तान क्रिकेट टीम के पास, लेकिन उस तरीके से ग्रूम नहीं किया जा रहा। पॉलिटिशियन क्रिकेट बोर्ड बन जाता है। पाकिस्तान में टैलेंट मौजूद है, इसमें कोई शक नहीं, कोई दो राय नहीं है, लेकिन उसको उस तरीके से ग्रूम नहीं किया जाता, इंटरनेशनल लेवल पर उनको पूरी तरह मौका नहीं दिया जाता। जब बांग्लादेश के 37 पर कोई खिलाड़ी आउट नहीं था, 4 ओवर हो चुके थे, जब कैप्टन साहिब ने sufiyan muqeem को बुलाया, इस जीत का क्रेडिट कम से कम आप कैप्टन साहिब को ना देना, क्योंकि sufiyan muqeem की वजह से हम मैच जीते हैं, उसकी एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी बॉलिंग की वजह से हम मैच जीते हैं, लेकिन इसका क्रेडिट प्लीज कैप्टन को मत देना, क्योंकि कैप्टन की करंट परफॉर्मेंस उसकी बैटिंग से ही झलक रही है कि वो किस रिदम में चल रहा है। sufiyan muqeem पिछले 2 साल से पीएसएल खेल रहा है, पीएसएल में भी वो अच्छी इनिंग खेल कर जाता है, वहां पर भी परफॉर्मेंस दे रहा था और स्पेशली इमर्जिंग एशिया कप था, sufiyan muqeem सबसे ज्यादा विकेट्स लेने वाले थे पाकिस्तान टीम की तरफ से स्पिनर के हिसाब से। लेकिन पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड की जो मैनेजमेंट थी, उन लोगों ने इसको चांस देना समझा ही नहीं कि ये अभी बच्चा है, अभी इंटरनेशनल में इसको उतार नहीं सकते। इसका क्रेडिट जाता है आकिब जावेद को। बड़े-बड़े जो ग्रुप थे ना, उनको तोड़ के रख दिया है, सिर्फ और सिर्फ अपनी चलाई है, यंग ब्लड को लेकर आया है। और जो पर्ची जिसमें है ना, कुछ प्लेयर है, लेकिन ज्यादातर यंग ब्लड को चांस दिया जा रहा है। दोस्तों, आप लोगों से मैं सवाल पूछता हूं, अगर sufiyan muqeem जैसा बॉलर पाकिस्तान टीम में होता, कम से कम चलो यार बेंच पर बैठा कर रखते, पाकिस्तान टीम के साथ ट्रैवल तो करवाया जाता। अगर sufiyan muqeem जैसा बॉलर हम लेकर जाते यूएसए में, यकीन करो अपनी उंगलियों पे नचाता ही है उधर बैट्समैन को। आप, मैं दो राय नहीं है, आप इसकी बॉलिंग चेक कर लो, एशिया मर्जिंग एशिया कप में चेक करो, आप अंडर 19 में इसकी बॉलिंग चेक करो, पीएसएल में चेक करो, बड़े बड़े इंटरनेशनल के जितने भी बैट्समैन हैं वो इसकी उंगलियों पर नाचते हैं, जैसा इसके पास टैलेंट है। sufiyan muqeem बॉलिंग तो अच्छी करवाता ही है, लेकिन बैटिंग भी अच्छी कर लेता है। sufiyan muqeem बेहतर साबित हो सकते थे चाचा इफ्तिखार से, शादाब खान से, इब्रार अहमद को तो प्रॉपर चांस ही नहीं मिला। अगर sufiyan muqeem को वर्ल्ड कप भी खिलवा लेते, जैसे यूएसए की पिचेस थी, तो sufiyan muqeem अपना नाम रखवाता वहाँ पे, पाकिस्तान टीम को मैच जितवा कर देता। लेकिन पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड की मैनेजमेंट ऐसी थी, पता नहीं अब बहुत से लोग ब्लेम डालते हैं कप्तान पर, कोई डालता है कोचिंग पर, कोई डालता है कि नहीं जो सिलेक्शन कमेटी ने डिसाइड किया उसकी उस उन लोगों ने टीम सिलेक्ट की है उन पर ब्लेम डालना चाहिए। लेकिन हकीकत यही है कि पाकिस्तान टीम हारी है, अब ब्लेम किसी पर भी डाल दो, अब वक्त वापस आ नहीं सकता। कहने का मतलब सिर्फ यही है कि अगर आप यंग प्लेयर को चांस नहीं देते जो डिजर्व भी करता है, तो फिर आपको आपके नसीब में हार तो पक्की है, ये आप लिख कर रख लो। आप इंसाफ नहीं करोगे टीम में तो फिर आप लोगों के साथ ज्यादती होगी। ऑलराउंडर की सूरत में हमने पता कितने प्लेयर्स को आजमाया है, आप सभी जानते हैं। चाचे इफ्तिखार को हम आजमाते रहे, लेकिन इंटरनेशनल लेवल पर वैसी उसकी परफॉर्मेंस नहीं थी। पीएसएल और डोमेस्टिक का वो शेर था। फिर खुशदिल शाह, आप सभी जानते हैं ना, खुशदिल शाह को भी कितने ज़्यादा चांसेस दिए गए, उसने भी पाकिस्तान टीम को मैचेस नहीं जितवाए, स्पेशली अगर एशिया कप की बात करें और वर्ल्ड कप की बात करें। हैदर अली को कितने ज़्यादा चांस दिए गए, इमाद वसीम को लेकर आए, लेकिन उसने अपनी बैटिंग से पाकिस्तान टीम को हरवा दिया वर्सेस इंडिया का जो हमारा मैच था। कोई भी ऐसा प्लेयर नहीं था, मोहम्मद नवाज को देख लो, शादाब खान को देख लो, लेकिन sufiyan muqeem को सिलेक्ट नहीं किया जाता था, ये कहकर कि ये अभी बच्चा है, इंटरनेशनल में अभी ये नहीं खेल सकता। लेकिन एक दो मैच के बाद आप लोगों को ये अंदाज़ा ज़रूर लग गया है कि sufiyan muqeem को एक प्रॉपर चांस मिलना चाहिए, ये बेस्ट स्पिनर साबित हो सकता है पाकिस्तान क्रिकेट टीम की तरफ से। और बैटिंग का एक्स फैक्टर तो ऑलरेडी इसके पास है ही, पावर हिटिंग भी कर लेता है ये। sufiyan muqeem को तो चांस दिया गया, लेकिन आप उमैर यूसुफ की बैटिंग भी आप लोगों ने देखी होगी, लेकिन छोटी इनिंग थी, लेकिन बैटिंग जो स्टाइल था उसका, उससे आपको पता चल गया होगा वो किस इंटेंट से खेलना चाहता है। उमैर यूसुफ को चांस दिया, बहुत ही अच्छा लगा। sufiyan muqeem को चांस दिया, डिजर्व भी करता था। इब्रार अहमद भी खेले और जहानदाद भी खेले। पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड को चाहिए वर्सेस zimbabwe जैसी टीम के, के सामने आप अपने यंग ब्लड को आजमा रहे हो, आप बड़ी टीम के सामने भी आजमा सकते हो, जैसे इन लोगों की परफॉर्मेंस है। इसके बारे में दोस्तों आप क्या सोचते हैं? Pakistan vs Zimbabwe T twenty series 2-1 से हमने अभी अपने नाम कर ली है। तीसरे मैच में क्या हारिस रऊफ को रेस्ट करना चाहिए? जैसे सलमान अली आगा है, उसकी परफॉर्मेंस आप जानते हैं, उसको भी मेरे ख्याल से रेस्ट करना चाहिए, जैसे मोहम्मद रिजवान ने थर्ड ओडीआई मैच में किया था। सलमान अली आगा की जगह पर अगर कोई डिजर्व करता है वो हसीबुल्ला, हसीबुल्ला को चांस ज़रूर देना चाहिए। आप बिठा सकते हो सलमान अली आगा को भी, साइम अयूब को भी बिठा सकते हो, क्योंकि ज़्यादा चांसेस उसको मिल गए हैं, हसीबुल्ला को उतने चांस नहीं दिए गए। अपनी राय कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। Thank you.